हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग उम्मिद करता हूँ कि आप लोग स्वस्थ हैं और मस्त भी हैं और IPL का इंजोई आपने लेना शुरू कर दिया है और शुरू के ही जो तीन मैच हुए है क्या जबरदस्त मैच हुए है कि रोमांज अपनी चरम पर है और जैसा कि प्रेडिक चल रहे हैं और मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ आज शाम का मैच जो की शाम को 8 बिजे से खेला जाने वाला है साड़े सास से इन फैक्ट वो खेला जाने वाला है गुजरा टाइटन्स भिडेंगे मुंबे इंडियन से और बड़ा ही रोमांचक मैच होने वाला है त तो सीधे चलते हैं स्क्रीन पे और मैं आपको बताता हूँ कि क्या डीटेल मैं आपके लिए आज लेकर आया हूँ दोस्तों तो यहां पर आप देख सकते हैं मैच नंबर 5 ये होने वाला है आज का जो की एहमदबाद नरेन मोधी स्टेडियम एहमदबाद में खेला और रोईद शर्मा की कप्तानी उन्होंने ले ली है और नया कप्तान ठीक है तैयार भी करना था मुम्मे इंडियन्स को तो हर्दिक पांडिया को यहां पर आपका ले लिया गया है हम हेट टू एर रिकॉर्ड की बात करें तो बहुत ज्यादा यह मैच्च आपस में खेले नहीं सिर्फ चार मैच्च में अपस में भिढ़े हैं और दो मैच आपके गुज्रात ने जीते हैं दो मैच मुम्मई ने जीता है लास्ट पांच मैच की बात करें तो यहां घुजर ये भी कॉलिफायर जो है गुजरा से ही आपको याद होगा पिछले बार हार गए थे और लास्ट के चार मैचेस की बात करें तो दो-दो का मुकाबला रहा है नरेंद मोदी स्टेडियम की अगर मैं बात करता हूं वहां पर ये मैच होने जाना है गुजरा टाइटन्स की ट्रॉफी खेल रहे हैं भी ऑस्टेली में आये नहीं है मिलर अविलेबल है केन विलियमसन भी अविलेबल है रिदिमान सहा उतनिंग करने उत्रेंगे गिल के साथ बी ये शरत को एज रिप्लेस्मेंट ये लेकर आया है क्योंकि रॉबिन मिंच एक्सिडेंट में गाया लो और अविना मनुहर ने एक पारी बहुत बढ़ियां खेली थी इसके अलावा कोई बहुत बढ़िया शारुक खान से प्रदरशन निकल के आया नहीं है विजे शंकर डॉमेस्टिक में ठीक ठाक कर रहे है रन ठीक ठाक बनाते लेकिन एज़ और ये बहुत बढ़िया चल नह जाता है तो फिर कुइन विलियमसन और इसके बीच में मुकाबला हो सकता है कि किसको रखे किसको छोड़े या फिर विजे शंकर बिल्कुल ही बाहर हो जाएंगे इसके बाद आप देख सकते हैं बॉलिंग डिपार्टमेंट खासा मजबूत बज़राता है इन फैक्ट तो राशिद खान अविलेबिल रहेंगे और राशिद खान के साथ मोहित शर्मा यह दो इस समय कुमांड करेंगे पूरी पूरी लीड लेंगे क्योंकि 20 विकट मोहित शर्मा ने भी पिछले बार लिये हैं तो यह दो बेहतरीन गेन बाज यहां पे रहने वाले हैं और जो बहुत ज्यादा सफल सावित नहीं हुए है गुज्रा टाइटन के बोलर्स की बात करेंगे तो उमेश यादव को देखना पड़ेगा क्योंकि इसने और रोहिज शर्मा ने काफी साथ में खेला है रोहिज शर्मा की कमी जानता है तो यह रोहिज शर्मा को जो है अपनी जो ग खिलाया जाता है संधीव वरियर एजा रिप्लेस्मेंट आए वे हैं इंजरी की वज़े से कोई खिलाडी इंजट था उसकी वज़े से कार्थिक त्यागी है सुशान मिश्रा को इन्होंने लिया हुआ है यह आपकी स्कुर्ण रहने वाली है इसके अलावा आप देखेंग गुजरा टाइटन का कोई और खिलाडी बहुत जादा टॉप स्कुरर्स में आया नहीं था हर्दिक पांडिया की कप्तानी में बैलेंस टीम जरूर बनके जीती थी लेकिन आप देखेंगे इस बार जो है अब यह हो सकता है कि कप्तानी का बोज अगर आ जाए शुबन गिल पे तो बल्लेबाजी ना कर पाए हाला कि ऐसा लगता नहीं कापी टैलेंटेट प्लेयर है तो इसको प्रदश्चन देखने के लायक रहेगा ध्यान रखें और हाला कि मुंबई इंडियन्स का सुर्कुमार यादाव भी है लेकिन आज के मैच में अवलेबल नहीं है वो नह क्याप की बात करते हैं तो मुंब शामी ने 28 विगेट लिए थे और 27 विगेट लिए थे राशिद खान ने और 25 विगेट देखिए मोई शर्मा ने लिए थे 20 नहीं 25 यहां पे लिए वे हैं तो यह तीन की तीन खिलाड़ी इसकी थे लेकिन फिर चौथा मुंब में इंडि जिनो का एवरेज है लगबख 2799 बनाए है एक शतक तीन शतक इनफेक्ट इन्हों ने लगा दिया है बाकी का सारा स्टेट आपके सामने देखेंगे कोई बहतरी बहुत बढ़िया इसमें नजर नहीं आ रहा सिर्फ जो आपको खिलाड़ी जो टीम में परमानेंट रह सकते ह शुमन गिल की जगा मुझे लगता है बहुत बढ़िया रहेगी इसके लावा केन विलियमसन भी 36 की एवरेज से रर मनाके गए है और डेविड मिलर तो ये तीन खिलाड़ी जो आपके रहेंगे ये में बैटिंग लाइन अप फॉर्म करेंगे शुमन गिल है केन विलियमसन है और साथ ही साथ आपका डेविड मिलर है इसके बात के खिलाड़ी जो है ऐस डिफरिंशल आ सकते हैं या इनकी जगा आप और उसको यूज कर सकते हैं क्योंकि कोई भी और खिलाड़ी जो है उसका इतना बढ़िया प्रदर्शा नभी तक रहा नहीं है विजे शंकर और अ को शायद प्रिफरेंस दी जाए अगर बिदेशी खिलाड़ियों का नंबर का बैलेस इनका बराबर रहे तेवतिया कोई खास नहीं रहे हैं ना बल्ले से नहीं आपका गेंस है जो श्रेटिल अभी नए वाइवे हैं मोहित शर्मा के उपर जरूर ध्यान रखा जाएगा 100 म साथी साथ उमेश यादव को भी अगर आप देखते हैं तो 141 मैच में 136 विकेड ये भी ले चुका है तो मोहित शर्मा और उमेश यादव तर टीम में रहेंगे रहेंगे और राशिद खान यही आपका जो है गेंबाजी कमान समालेंगे दोस्तों इसका आप ध्यान में र लाया गया है लेकिन यह कोई भी खिलाडी इतना बहेंकर प्रदशन करने में अभी नाकाम यह रहा है सिर्फ और सिर्फ नूर एहमद को अगर आप यहां देखेंगे तो 13 मैच में 16 विकेड जरूर है तो कहीं पर यह आपका कुछ न कुछ काम आ सकता है बाकी स्टैट आपक बग लगबग 69.33 की आवरेज से 60 की आवरेज के आसपास से इस से रन बनाया है रिदमान सहा कारगर साबित नहीं हुआ था लेकिन विजय शंकर के बल्ले से तीन अरदशा तक निकले थे पिछले बार यही फर्क है कि शायद ओमर जोई को ट्राय करें या इसको ट्राय करें डेविड मिलर ने भी 32 की आवरेज से रन बनाये थे बाकी कोई और बढ़िया नहीं करा था सिर्फ और सिर्फ जो है राशित खान आपको याद है एक मैच में 79 मना गया था हला कि यह मैच हार गई थी काफी कोशिज इसने करी थी और 32 का एवरेज लेकिन राशित को रखना ह बढ़ेगा कि 17 मैच में ही आपके 27 विगिट है मोही छर्मा 14 मैच में 27 विगिट है पिछले आई पेल का बहुत जबरदस प्रदर्शन रहा है हलाकि उबेश आप चाहें तो कहीं पे इसको हटा भी सकते हैं इस तरीके से यह सब कुछ आपके सामने हैं तो यहां से भी सिरीज खेल कर आया वाया है और वहां पे दो शटक इसने लगाए हैं 104 110 और 52 नौट आउट और 91 तो यह अच्छी फॉर्म में चलना है टेस मैच कहीं इसका रिकॉर्ड है तो इसको तो रखेंगे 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 रिदमान सा फस्कलास के रिकृट खेल ला था बहुत तो बहुत शांदार है मतलब यह है तो अच्छी टीमों के खिलाब भी लेकिन प्रदर्शन ऑस्टिले के खिलाब बहुत बढ़ी है इसका नहीं रहा साई सुधरशन की अगर आप बात करें पर आप बात करें तो विजे शंकर एक बढ़िया प्रदर्शन करके आया देविड मिलर बहुत बढ़िया प्रदर्शन नहीं कर पाया है साउथ अफरीका में ही टी टुनटी खेल रहा था तो यह नहीं चला है लेकिन इस खिलाड़ी को आप नजर अंदाज नहीं कर सकते ओमर जई लगातार विकेट ले रहा है देखिए दो तीन और आप साथ विक लगबग लगवाब देखें हर पारी में इसने विकेट लिये वे हैं तो यह तो आपकी टीम में होट फैवरेट रहे गई रहे गाए जो शलेटिल को मौका मिले ना मिले लेकिन यहीं जमंग दाविकेट अगर मिलता है मौका तो इसको शायद खिलाना पड़ेगा उमें शा खेल रहा था लेकिन तीनों टीटी में इसको कोई विकेट नहीं मिला लेकिन उससे पहले यह जो आपका खेल रहा था वहां पे इसने आठ विकेट दो पारियों में लिये हैं इस्पेंसर जॉंसन बहुत अच्छी फॉर्म में लगा है लेट लेफ टाम टेसर है और भारती क अगर आप देखें रोहित चर्मा को तो स्पेंसर जॉंसन को अगर मौकाद मिलता है तो लेफ टाम की वज़े से शायद इसको खिला जा सकता है वेशारों की जगा तो लास्ट पांच मैंचरों के प्रदर्शन के हिसाब से भी आप देख सकते हैं कि सिर्फ और सिर्फ शुम फिर से वही शुमन गिल स्टेंड आउट नजर आता है 37 की एवरेश से एक शतक 139 पिछले बार इसने बनाये हैं 11 मैच में 409 ठोक दिये थे रिद्वान सहा पिछले बार मुंबई के खिला है 33 की एवरेश से बनाया है तो मुंबई को खेलना यह पसंद करता है लेकिन याद पर मान के चलिए कि ना तो आप गिल रखेंगे ना रिद्वान सहा रखेंगे क्योंकि हो सकता है कि बुम्रा इनको निकाल दे ठीक है किसी प्रकार से साई सुदरशन को भी देख सकते हैं बहुत बढ़िया प्रदरशन नहीं रहा था पिछले मुंबई के खिलाफ बहुत ब लिए है तो फिर से यही खिलाई नजर आता है मुहित शर्मा ने भी 19 मैच में 31 बिगट लिए तो बार बार इशारा कहां की तरफ हो रहा शुबमंगिल डेविड मिलर राशित कान मोहित शर्मा यही खिलाड़ी जो हैं स्टेंड आउट रहने वाले बाकि आप आगे पीछे करके खिला सकते हैं प्रॉबबल टीम 11 क्या हो सकती है तो सबसे बड़ी दिक्कत जो रही है गुजरा टाइटन के साथ वो आपके हार्दिक पांडिया का जाना रहा है क्योंकि उतना बढ़िया कप्तानी यह कर रहा था अब नया कप्तान को मिला है शुमंगिल के फॉर्म मे और इसके बाद आप देख सकते हैं अच्छा यहां पर शायद मैंने इनका करेक्शन नहीं किया हुआ है नहीं ठीक है ओके फाइन राइट अब आप देख सकते हैं कि क्या स्ट्रेटिजी रहने वाली है तो यहां पर सिर्फ आपका नहीं रहने वाला है तो कौन नहीं रहने और अगर आपने इसको कप्तान वाइस कप्तन किया है तो आपकी भी बल्ले-बल्ले है, हलागि इसके चांस कम है, साई सुदर्शन एक बेतिन बल्ले माज है, नमबर तीन पे आपका ये खेलेगा, अगर गुजरा टाइटन पहले अगर खेलती है, पहले अगर खेल रही है तो साई सुदर्शन करेंगी करेंगा, लेकिन अगर मान लीजिये इसने फिल्डिंग कर रही है, साई सुदर्शन की जगाँ, impact player के form में साई किसूर को भी ला सकते है, तो इनके बीच बीचमे एक्शेज रहेगा, impact player की strategy साई सुदर्शन और साई किसूर की बीच में रहेगी, यह adjust करता है कि पहले बैटिंग और पहले नम्बर इसके पार इसके बाद Parents कर के किया जा सकता है के इंज उसके बाद सकते हैं राशित खान अगर इस्पिन कर लेते हैं तो फिर बहुत बढ़ियां हो जाता है क्योंकि कुछ इस्पिन के तौर पर यह आपका साही किसोर को ले आएंगे और डेविड मिलर भी कुछ ना कुछ ऑफिस्पिन डाली सकता है तो फिर इनके लिए बढ़ियां बेतरी मौ करें तो बैटिंग फिर रोहित शर्मा और इशान किशन के एराउन घुमेगी क्योंकि बड़ा अनलकी है कि पहले मैच में इनका सूपर स्टार अविलिबल नहीं है सूरी कुमार यादा हो जो कि वर्ल्ड का सबसे डेंजरस टी ट्विंटी बैट्समें है और टी ट्विंट नमबर चार पे बल्ले बैजी करने उत्रेंगे इसके अलावा यह चार के बाद फिर और सेक्शन आ जाएगा और फिर बॉलर आ जाएंगे हलांकि टिम डेविड विश्नो विनोद और नेहल वडेरा को भी रखा गया है नेहल वडेरा ने पिछले में अच्छी एक बार एक पारी खेली उगे तो बैटिंग तो सरफ इतनी ही एनके पास इसके बाद आल डाउंडर्स की अगर आप बात करते हैं तो अल्राउंडर्स में तो बहिया हार देख पांडिया ही इनके पास है जो की बल्ले और गेंड दोनों से ही कमाल करने की शंता रखता है अर्जुन दिं अविलेबिल नहीं है पहले मैच के लिए और अब ये दो खिलाडी हैं दोस्तों इन पर ध्यान रखिए तो शम्स मुलानी है और अंशुल कमभोज है ये दो खिलाडी मुम्मे इंडियन्स लेकर आईए आप मेरी बात माक कर लीजिए इसको अभी से नोट कर लीजिए शम्स कहीं पर खिलाया जाया तो एस डिफरेंशल प्लेयर आप इन दोनों खिलाडियों को कहीं न कहीं टीम में रख सकते हैं ये आपको बहुत जादा पॉइंट अचानक से ट्रम कार्ड आपके लिए साबित हो सकते हैं बड़ाए नाम जिताने के लिए शम्स मुलानी अंचुल क पिनर की धार जो है काफी कम हुई है हलागी यह भी कोशिश कर रहा है और विगट लेनी की फ़स क्लास में इसने कुछ काम भी बढ़िया किया है इसको खिलाया जाता है तो इसका प्रदेशन देखेंगे कि कैसा रहता है लेकिन यह पहले जितना बढ़िया था उतना दो-ति हाई पढ़ा विकिट भी ले रन भी लिया है वैसे ही रोमार्योड शैफर्ड भी है देखे रोमार्यो शैफर्ड को गर खिलाते हैं तो सारे ृब्रॉंड सेक्षन में में की आपके जरूर रहेंगे और हार्दिक पंडिया के शायद रोमारियो सेफर्ट और मुहम्मद नभी को मौका मिला जाए बाकी किसी के लिए जगा अभी बाकी कोई अविलेबिल नहीं किसी के लिए जगा नहीं लेकिन मुलानी और कंबोज को खिलाएंगे तो आप धियान में रखेंगे बॉस इसके बा मिल सकती है, इस पिन करने के लिए कुमार कार्थी के भी बीच में आते हैं, सौथ अफरिकन टीन संशेशन जो की अभी अन्डर डैंटीन में ये आपका क्वीना मफाका, ये अभी काफी छोटा लड़का है, 17-18 साल का ही शायद मेरे हिसाब से ये लड़का है, और 140 के काड़ी मुमेंटनेस में बना के दिये हैं, उतने किसी और ने बना कर दोस्तों आस तक नहीं दिये हैं, इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, क्विना मफाका है, नुवान तुसारा को शिर्णका से लेकर आए हैं, लिूक वुड ज के एक शातक है, और एवरेज अला की इसका थोड़ा सा कम है, लेकिन जिस तरीकी की क्रिकिट आजकल यह खेल रहा है, रोही शर्वा अटेकिंग क्रिकिट, यह काफी फूटफुल साबित, इस पेशली टी-ट्वेंटी में हो सकता है, इशान किशन बेटरी निफॉम में रह 189 विकिट ले चुका है, हलागि एक वेटरन क्रिकेटर जैसा ही साबित हो रहा है, लेकिन यह विकिट लेता ही लेता है, तो यह आपकी टीम में रहेगा जरूर, बुम्रा को कैसे बाहर कर सकते हैं, बुम्रा जरूर रहेगा, आकाश मदवाल भी 8 मैच में 4 विकिट ले तो सिर्फ और सिर्फ तिलग वर्मा ही 42 के एवरेस से बनाकर एक स्टार खिलाडी निकलेते हैं, और इसी की इनकी IPL की प्रदरेशन की बतौलत इनको नेशनल टीम में भी जगा मिली थी, और ट्विट एंटी में नेशनल टीम में भी बहुत बढ़िया खेले थे, लेकिन फ इस टीम का बहुत बढ़िया है नहीं, ठीक है, मुहमद नवी ने एक आदी मैच खेला है, लेकिन प्रदरेशन बहुत बढ़िया नहीं रहा है, गेराल गुर्जिया भी खेले रही, चावला ने जरूर पिछले बार 16 मैच में 22 विगट लिये थे, मैंने भी बताया भी था यह मुमेंडिन्स का खेलाडी है, जिसने ज्यादा विगट लिये थे, चावला आपकी नजर में रहे गई, बुमरा भी 14 मैच में 15 विगट लिये थे, आकाश मदवाल आठ मैच में 14 विगट तो मदवाल को छोड़ना नहीं है, मदवाल पे भी आपने नजर रखनी है, इसक किसी ने कुछ खेला नहीं है, बहुत जादा, श्रीयश गोपाल ने 49 मैच में 49 विगट लिये वे हैं इसने, याद रखेगा, इसका करियर स्टेट है, लेकिन यह सारे विगट इसने पहले लिये थे, पिछले 2-3 साल से यह काफी आफ कलर है, लेकिन अंशुल कंबोज की ठीक है, जरूर इसको अपनी टीम में रखिएगा, इसके लावा आप देखेंगे नीची की तरफ आ जाए, रुमारियो शैफर्ट को शायद मौका मिले, लेकिन मुश्किल लगता है, और स्काय आज के मैच में अविलेबल है नहीं, तो मेरा मानना यह है कि शम्स मुलानी प है, 47, 58, 52, यह आपके वंडे और T20 दोनों का रिकॉर्ड है, इनका, तिलग वर्मा अच्छी फॉर्म में है, एक शातक इन्हों ने बनाया है, दो शातक इन्फैक्ट इन्हों ने बनाये है, फर्स क्लास क्रिक्ट में, और एक अर्दशातक और 46, 44 के भी श्कोर है, तो नहीं रहा है, टिम डेविड जो है, 41, 31, नौट आउट और आट नौट आउट, T20 खेले थे, लेकिन काफी पीछे आते हैं, तो बड़े स्कोर नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन कभी ऐसा हो सकता है, कि मौका बिल जाए तो अच्छा प्रोशन करके यह आपको दिखा दें, आप बुम्रह अच्छी फॉर्म में है, आप देख सकते हैं, काफी वुकेट लिये हैं, अगर आप टेस्सरी की बात करते हैं, तो पहले मैच में 8 विकेट, दूसरे मैच में 6 विकेट, तीसरे मैच में 9 विकेट, चौतरे मैच में 2 विकेट, और फिर 5 मैच में 거는 esse आ, अच Chili वह आ प्राय किया जाए श्रीयस गोपाल आप देखेंगे खेल रहा है देखिए चार विकेट साथ विकेट आठ विकेट दस विकेट लेकर आया है एक आफ एंजुरी भी है लेकिन इसको खिलाते हैं नहीं खिलाते हैं यह बड़ा सेंसिटिव मैटर है देखना पड़ेगा इसके ल भल्ले से नहीं निकला है तो इस से तो कुछ हमको हासिल होने वाला नहीं एक डिके बाद देखें मधवालने दो इंच में चार वीगिट लिए हैं कारती चारे में थासिराटम वाले में तो गुजरात कि खिलाड़ी के खिलाफ मुंबय कि भी आपका इसके रहने वीप्र प उपनिंग करने उतरेंगे नमबर तीन पे तिलक वर्म बल्लेबाजी करने उतरेंगे नमबर चार पे हर्दिक पाड़े आएंगे फिर नेहल वड़ेरा को खिला जा सकता है और टिम डेविड इन दोनों को खिलाएंगे मुहम्मद नभी हमारे पास हैं यहां पर हम रखेंगे प्यूश चावला जस्वीद बुमरा और आकाश मदबाल और कुमार कार्थी के मेरे इसाब से यह टीम रहने वाली है अगर कहीं जरुवत पड़ी बीच में तो डिवाल ब्रेविस को एज़ा इंपक्ट पेयर ये उतार सकते हैं डिवाल ब्रेविस को लेकिन अभी बहुत सीजन खेले नहीं थे आपको पता है कि इनजड़ी रहे तो ये प्लेइंग 11 इनकी रहने वाली है और इस प्लेइंग 11 में भी उपर के जो टॉप 4 है वो बहुत जबरदस्ते हैं इंक्लूडिंग बुमरा बाकी कुछ ऐसा नजर नहीं आता बहुत जादा इसके लावा लास 46 और अभिनाव मनोहर 42 बना गए थे और फिर मुंबई से ये चेज नहीं हुआ था और यहां पे मोहित चर्मा दो राशिद खान दो विक लिए थे गुजरात ने 55 नन से ये जीत लिया था गिल और प्यूश चावला और राशिद खान नूर एमद ये खिलाड़ी बढ़ी रहे थे इसके लावा फिर एक मैश नंबर 57 था यहां पर गुजरात ने पहले टॉस जीता मुंबई आकर और वांखेड़े में ये मैश था और उन्होंने पहले फिल्डिंग कर दी तो जो गलती मुंबई ने कर दी वहीं नोंने करी फिर मुंबई ने दो 68 का स्कोर कर दिया सुर्कमार यादव ने एक सो तीन नन मनए थे हलाकि काफी लड़ी थी गुजरात एक सो एकानवे तक राशित खान के नक्ता उनासी ननों की बदोलत यहां पहुंची जरूर थी और टॉप और बिल्कुल फ्लॉप हो गये ता गिल विल कोई गिल हो गया आपका रिद्यबा मैच यहां पर रहे थे और फिर लास्ट जो क्वालिफायर था यहां पर मुम्मे इंडियन्स हार गई थी बहुत बुरी तरीके से हार गई थी क्योंकि मुम्मे इंडियन्स ने एमदामात जाके वो गलती रिपीट करी फिल्डिंग पहले ले ले ली 26 मैई का मैच है और 233 र इसके बाद 171 रम जो है मुम्मई सिमट गई थी इस पर काफी लंबे मार्जिन बासरशन से हार गई थी स्रिफ सुरुकमार यादाव और तिलग वर्माई फाइट करें थी लेकिन आज यह नहीं मोहित ने पांच विगिट लिए तो मोहित आज पर कमाल करेंगे इन फैक्ट यहां पर होता नहीं बहुत जादा तो बाद वाली टीम आके आराम से चेज भी कर जाती है 14 वार चेजिंग करने में जीता है ठीक है तो टॉस जी तो और अगर अपने बॉलर्स पर भरोसा है तो सीधे सीधे आप फिल्डिंग लेलो फिर बाद में कंटेंड करके चेज है संराइजर सहधरवाद के साथ 102 हाइस जो चेज है वो 205 यहां पर कर दी गई है और लोईस टोटल 147 हुआ है यहां पर टू पेस विगिट रहता है कभी तो बहुत जादा स्पिन करता है कभी यह बिल्कुल फ्लैट ट्रैक हो जाता है लेकिन जैसे पिछला सीजन की अगर तो सबसे ज़्यादा रन यहां पर बनाए है गिल ने मैने बताया तो इनका फेवरेट हैंडिंग राउंड है और सबसे ज़्यादा विगिट लिए है शामी ने मोहित शर्मा ने राशिद खान ने तो यह तो भाया जब जब गुजरात में मैच होगा एमदाबाद में तब बढ़िया परदशन करता रिद्यमान साहा ने भी अच्छा परदशन क्या है क्योंकि अपनी होम टीम के लिए हार्दीग खेल रहा था तो हार्दीग ने भी यहां पर अच्छे रन बनाए है तो यहां से आपको आईडिया आगया होगा कि कितने खिलाड़ी आपने इस टीम करता है हलाकि अब रोहित बिल्कुल नया और डिफरेंट रोहित है जैसे जैसे उमर बढ़ रही है बल्लेवाजी में और ज्यादा निकार आता जा रहा है अभी रिटार्मेंट के नजदीग भी नहीं लग रहा है जिससे आप से खेल रहा है आप बुम्रा वर्सिस गिल ये ए गुज्रा टाइटल जी तो इन सब चीजों को बहुत अगर आप ध्यान पे रखते हैं इन सब चीजों को अगर आप ध्यान में रखते हैं जो मैंने आपको बताया तो क्या टीम बन कर आती है देखे मोहित और राशिद दोनों की दोनों मैंने यहां से रखे हुए हैं शामी यहां चल रहे हैं तिलक वर्मा यहां पर नहीं मान के चल रहा हूं कि पहले अगर मान लीजे टॉस जीता और यहां टॉस हारा जो भी रहा किसी तरीके से अगर पहले क्योंकि बैटिंग विकेट अगर हुआ तो फरक नहीं पड़ेगा बैटिंग बॉलिंग का बहुत जादा और यहां से गिल चल गया बहुत बढ़िया बुम्रा ने अगर माननों निकाल भी दिया रिद्यमान सहा को तो नंबर थी पर साही सुदर्शन आता है इन दोनों ने अगर बढ़िया और अच्छा स्कोर बारा के दे दिया तो काफी मौका होगा मोहित और राशित के पास इन पर बाकी टीम वैसे ही रहने वाली है दूसरी बार में मानके चल रहा हूँ कि मुंबई यहां पे अचंबित करने वाला प्रदशन करेगी और जीत के दिखाएगी अगर यह जीत के दिखाने की कोशिश करती है तो रोही शर्मा का रोल फिर इंपॉर्टेंट हो जाता है रो को गेंदबाजों को मौका देना पड़ेगा तो वहां पर फिर मैं 22 कैप्टन कर देता हूं और यहां पर मैं आकाश मधवाल के ऊपर विश्वास जता रहा हूं और फिर ऐसा भी हो सकता है कि इनमें से किसी खिराडी को स्विच करके साई सुदर्सन अंदर आ जाए हाला कि इंपेक्ट पेयर वाला बहुत जादा लोग अप्लाय कर नहीं रहें इन फैक्ट जो भी दो तीन पैच हुए हैं उनमें जो भी आपके ग्रैड लीक के विनर रहे हैं उन पर यह इंपक्ट पेयर वाला लगा नहीं है तो काफी कुछ जो है अभी तक के प्रेडिक्शन में म से आप जोइन कर लीजे और हमारे चैनल के मिस्ट्यों करिक्ट को सब्स्राइब करके हमें समर्थन भी करिए ताकि मैं कंटेंड आपके लिए लगातार लाते रहूं तो बैस्ट विशेज हैं आपकी टीम के लिए और आपके लिए भी कि हमारी पूरी फैमिली से कोई ना को यह जरूर जी ठीक है दोस्तों तो मिलते हैं आपसे अगले मेंच की स्टेडिजी के लिए तब तक अपना ध्यान बखें स्वस्त्रें मस्त्रें बाइबाए टेक क्या